Hello guys and welcome to WsCube Tech. Guys हमारी एक कंप्लीट playlist स्टार्ट थी adobe audition पे, जिसमें हम स्टेप बाय स्टेप सीख रहे थे कि adobe audition में कैसे हम अच्छी तरह ऑडियोज एडिट कर सकते हैं। देन गाइस हम adobe audition को अच्छी तरह समझ रहे थे कि adobe audition में आखिर कौन से कौन से अच्छे फीचर्स हैं जो इसे बाकी एडिटर्स से अलग करते हैं। तो गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऑडियो चैनल्स के बारे में। हाँ गाइस बिल्कुल ऑडियो चैनल्स के बारे में। तो गाइस आखिर ऑडियो चैनल्स होते क्या हैं और ये कितने टाइप के होते हैं? तो गाइस देखिए आप यहाँ स्क्रीन पे देख सकते हैं ऑडियो चैनल्स गाइस आपको मिलते हैं थ्री टाइप्स के। एक मोनो होता है, एक स्टीरियो होता है, then third one is five point one, ठीक है। तो गाइस इनमें डिफरेंस क्या होता है? तो गाइस हम स्टेप बाय स्टेप बात करते हैं कि इनमें डिफरेंस क्या होता है। अभी तो गाइस मैं अपनी न्यू ऑडियो फाइल क्रिएट कर रहा हूँ, तो मैं इसे मोनो पे ही क्रिएट करता हूँ। सैंपल रेट मैं फोर्टी एट थाउजेंड रखता हूँ और बिट डेप्थ थर्टी टू ही रखता हूँ हमारा, ठीक है। नाम इसका सपोज मैं दे देता हूँ मोनो, ओके, ठीक है गाइस। तो ये देख सकते हैं अब यहाँ पे आपकी गाइस आपको सिर्फ एक ही ट्रैक मिल रहा है। मैं आपको ऑडियो रिकॉर्ड करके समझाता हूँ। हे एवरीवन, ये देखिए गाइस, इसको थोड़ा लाउड कर देता हूँ। ये देखिए गाइस, आपको गाइस यहाँ सिर्फ एक ही चैनल मिल रहा है। अ, ऐसा नहीं कि आपको लेफ्ट चैनल अलग और राइट चैनल अलग मिल रहा है। तो गाइस मोनो मीन्स एक और चैनल्स मीन्स गाइस एक चैनल। गाइस इसमें आपके पास अगर पाँच छः स्पीकर्स भी हो तो हर स्पीकर से गाइस आपको सेम वॉइस आएंगी। आप हेडफोन्स लगा के सुन रहे हैं तो गाइस आपको हेड, दोनों हेडफोन्स में सेम वॉइस आएंगी गाइस। ऐसा नहीं कि आपको राइट में लाउड आ रही है और लेफ्ट में लो आ रही है, ऐसा नहीं है गाइस। मोनो में आपको सेम वॉइस मिलेंगी आपके सारे स्पीकर्स से, चाहे आपके पास कितने भी क्यों ना हो। तो गाइस देन बात करते हैं अगर स्टीरियो की, तो गाइस उसमें हमारे पास दो चैनल्स अवेलेबल होते हैं। सपोज जैसे मैं इसे ही स्टीरियो में कन्वर्ट कर देता हूँ, तो गाइस कन्वर्ट टू स्टीरियो, देखिए गाइस ये गाइस हमारे पास दो चैनल्स अवेलेबल हो गए और यहाँ देख सकते हैं एक एल है एक आर है, लेफ्ट राइट गाइस। तो लेफ्ट जैसे मैं डिसेबल कर दूँ तो गाइस देखिए यहाँ पे सिर्फ एक राइट चैनल है और अब मुझे सिर्फ राइट में आवाज़ आएंगी।
Hey everyone.
ठीक है गाइस, तो आप समझ रहे होंगे कि मैं क्या समझाना चाह रहा हूँ आपको। तो गाइस ये काफ़ी डिफिकल्ट चीज़ तो नहीं है, बट गाइस कई बार होता क्या है, जैसे कोई मूवी आप देख रहे हो तो अगर डाइनिंग टेबल पे गाइस पूरी फैमिली बैठी है और लेफ्ट साइड में कुछ लोग बैठे, राइट साइड में कुछ लोग बैठे, तो गाइस कई बार हमें एक ही साइड से साउंड आता है। जैसे राइट वाला कुछ बोल रहा है तो हमें सिर्फ राइट वाले स्पीकर से ही साउंड आएगा, लेफ्ट वाला कुछ बोल रहा है तो लेफ्ट वाले स्पीकर से ही साउंड आएगा गाइस। तो गाइस ये होता है स्टूडियो के केस में गाइस, मतलब आप दो चैनल्स में ऑडियो को अपनी डिवाइड कर सकते हैं, आप दो माइक्स यूज़ कर सकते हैं गाइस। आप वैसे कैमरे में यूज़ नहीं कर सकते, आपके पास डिवाइसेस आते हैं जिनमें आप दो या दो से ज़्यादा माइक्स भी कनेक्ट कर सकते हैं गाइस, ठीक है। तो आई होप कि आपको स्टीरियो भी समझ आया होगा। देखिए गाइस मैं फिर से आपको समझा देता हूँ, आर अभी मैं डिसेबल कर रहा हूँ राइट का, तो अब मैं लेफ्ट आपको सुनाता हूँ।
सिर्फ लेफ्ट में आवाज़ आ रही है गाइस, हमारे राइट में नहीं आ रही है। तो गाइस यही फ़र्क होता है। आपको कभी अगर ऐसे प्रोजेक्ट्स मिले जिस पे आपको ऐसा कुछ वर्क करना हो तो गाइस आप इसका यूज़ ले सकते हैं। वैसे आपको अगर डे टू डे यूट्यूब वाले वीडियोस या आपको पॉडकास्ट के लिए वीडियोस ये सब आपको ऑडियोस एडिट करनी है तो गाइस आप मोनो का यूज़ कीजिए, वही स्टैंडर्ड है, वही ठीक है गाइस, वो इजी भी है। वैसे इसमें काम थोड़ा पेचीदा हो जाता है। आई I mean mean, देखिए जैसे अगर आप हम इन दोनों को इनेबल करके रखें तो गाइस इसमें हमें व्यू भी थोड़ा छोटा मिलता है, इनमें हमें वेव फॉर्म्स भी क्लियरली उतनी दिखती नहीं, जूम करने के बाद दिख पाती है। तो गाइस इसलिए मोनो ठीक है, डे टू डे यूज़ के लिए मोनो ठीक है गाइस। देन अगर गाइस बात करें कि अब तीसरा जो चैनल है हमारा 5.1, थोड़ा काफ़ी इंटरेस्टिंग है ये, तो इसके बारे में देखते हैं गाइस कि आखिर ये होता क्या है। गाइस यहाँ आप देखिए, यहाँ आपको 1 2 3 4 5 6, बिल्कुल पूरे 6 चैनल्स मिल रहे हैं गाइस आपको यहाँ। और इसमें गाइस आप अगर फाइव पॉइंट वन वाले स्पीकर्स भी लेने जाएंगे तो guys five point one surround sound बोलते हैं इसे। तो गाइस आपको इसके स्पीकर्स भी अलग मिलेंगे। आपको जो इसका होम थिएटर आता है गाइस, ये मोस्टली होम थिएटर्स में यूज़ किया जाता है फाइव पॉइंट वन वाला कॉन्सेप्ट गाइस। तो इसके जो होम थिएटर्स होते हैं गाइस वो आपको एक सब वूफर मिलता है, प्लस आपको उसके पांच स्पीकर्स मिलते हैं गाइस। जो आपका गाइस सब वूफर होता है वो तो बेस होता है गाइस, उससे बेस जनरेट होता है, तो वो आप कहीं भी रख सकते हैं। बस इतना ध्यान में रखिएगा गाइस कि आपको उसे किसी हार्ड चीज़ पे रखनी है। आप उसे अगर किसी प्लास्टिक व्लास्टिक के टेबल पे रख देंगे तो गाइस आपको बेस उतना क्लियर नहीं आएगा, ठीक है। देन गाइस जो आपके पास स्पीकर्स होते हैं वो इम्पोर्टेंट है कि वो आप किस तरह से उसे रखते हैं, क्योंकि गाइस अगर आप उसे एक साथ ही रख दे रहे तो आपको कोई फील नहीं आएगा कि आप 5.1 सुन रहे हैं। अगर आप उसका अच्छी तरह फील लेना चाहते हैं, आप अच्छी तरह उसे सुनना चाहते हैं, तो गाइस आपको चार जो स्पीकर्स है उसके चार कोनों में चार स्पीकर्स रखने होंगे, चारों डायरेक्शन में अलग अलग गाइस। और जो आपका पांचवा स्पीकर होता है गाइस वो आपको टॉप पे रखना होगा, जो आपके सब वूफर के साथ रखा जाएगा गाइस, ठीक है। तो गाइस 5.1 यही होता है आपका जो छः चैनल्स होते हैं आपके पास इसमें। और गाइस इसमें अलग अलग साउंड रिकॉर्ड होते हैं, इसमें वोकल्स अलग रिकॉर्ड होते हैं, इसमें वॉइसेस अलग रिकॉर्ड होती है, और गाइस ये अलग अलग स्पीकर्स में प्ले होते हैं। तो गाइस काफ़ी अच्छी चीज़ है ये, मतलब एक आपको रियलिटी फील करवाता है गाइस, ये साउंड में जो रियलिटी होती है वो आपको गाइस फाइव पॉइंट वन फील करवाता है। अ, वैसे मेरे पास कुछ है जो मैं आपको सुनाना चाहूँगा फाइव पॉइंट वन ऑडियो। तो गाइस ये रहा फाइव पॉइंट वन, ये हम लाएंगे, इंपोर्ट कर देंगे adobe audition में, और ये आ गया गाइस फाइव पॉइंट वन, ठीक है। तो गाइस सुनिए इसे, अब आप सम, अ, सुनने के बाद गाइस इजीली समझ जाएंगे कि आखिर फाइव पॉइंट वन क्या होता है।
Like this before. Could I have even more virtual speakers?
Sure! When listening to a movie soundtrack, you can have a complete surround sound system.
तो गाइस आई थिंक कि आप अच्छी तरह अब समझ गए होंगे कि कैसा 5.1 सराउंड साउंड होता है गाइस। ये आपको गाइस फील करवाता है साउंड को कि आपका लेफ्ट से कहाँ से आवाज़ आ रहा है, आपका लेफ्ट टॉप से आवाज़ आ रहा है या लेफ्ट बॉटम से आवाज़ आ रहा है या गाइस आपका लेफ्ट फ्रंट से आवाज़ आ रहा है या लेफ्ट बैक से आवाज़ आ रहा है गाइस। आप समझ पा रहे होंगे कि मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ गाइस, क्या समझाना चाह रहा हूँ आपको। तो गाइस ये काफ़ी अच्छा सराउंड साउंड होता है जो मोस्टली होम थिएटर्स में यूज़ किया जाता है गाइस। देन गाइस अगर बात करें हम इसके बाद भी गाइस चैनल्स है वैसे सेवन पॉइंट वन है, देन उसके बाद भी चैनल्स है, बट गाइस जो हमारा adobe audition है ये तीन चैनल्स ही सपोर्ट करता है, एक मोनो, एक स्टीरियो और एक फाइव पॉइंट वन गाइस। वैसे मेरे पास सेवन पॉइंट वन का भी एक एग्जांपल है तो आपको सुना दूँ। वैसे अच्छी चीज़ है, आपको सुन के उसे भी मज़ा आएगा, आप समझ पाएंगे कि सेवन पॉइंट वन आखिर होता क्या है। तो गाइस ये इसे मैंने कर दिया इंपोर्ट और ये सेवन पॉइंट वन, ये सुनिए गाइस। तो गाइस आपको ऐसा फील हुआ होगा कि आपके चारों ओर से हेलीपैड होके गया है, ठीक है। तो गाइस ये रियलिटी जो है, ये रियल फील जो है गाइस, ये इन साउंड्स में आता है, ठीक है। आपको स्टीरियो में आपका कुछ पर्पस है, कुछ आवाज़ सुनानी है, आपको कोई चीज़ दिखानी है तो ठीक है स्टीरियो यूज़ कर सकते हैं और स्टीरियो ही यूज़ किया जाता है, काफ़ी जगह स्टीरियो ही यूज़ किया जाता है। हाँ, अगर आप थिएटर्स में एंड ऐसी कुछ जगह बात करें तो गाइस आपका ये फाइव पॉइंट वन, सेवन पॉइंट वन ये चैनल्स यूज़ किए जाते हैं। वैसे आपके जो गाने भी होते हैं वो हर गाना आपका फाइव पॉइंट वन, सेवन पॉइंट वन में नहीं बजेगा, आपके पास भले ही साउंड सिस्टम पूरा क्यों ना हो, बट आप गाना अगर आपका रिकॉर्ड ही स्टीरियो में हुआ है और गाइस आप उसे फाइव पॉइंट वन में सुनाएंगे तो आपको कोई मज़ा नहीं आने वाला है। जो फील आपको इन साउंड से आया वो फील गाइस आपको उन साउंड में नहीं आएगा, ठीक है। सो इसकी रिकॉर्डिंग ही अलग होती है गाइस। तो आई होप कि आपको चैनल्स के बारे में समझ आया होगा कि हमारे तीन चैनल्स जो adobe audition में होते वो किस तरह होते हैं और जो adobe audition में नहीं भी होते वो किस तरह होते गाइस। तो गाइस काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक था ये भी, और गाइस ऐसे ही कुछ इंटरेस्टिंग टॉपिक्स के साथ हम नेक्स्ट वीडियोस में मिलते हैं गाइस। तो बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए WsCube Tech. Thank you so much, have a good day.